So here comes the another fifty और this is lesson number one fifty. तो आज का लाइफ लेसन उस ऊपर वाले की याद में बनाते हैं, ठीक है। कई लेसन्स में मैं बात कर चुका हूँ कि ऊपर वाले का कोई मुकाबला नहीं, ठीक है, ऊपर वाले की कोई बराबरी नहीं। उसे अल्लाह बोलो, राम बोलो, वाहेगुरु बोलो, anything which you like to say, है एक ही चीज़ है, ठीक है। Some may call it the almighty God, some may call it with some other name. तो आज आप लोगों के साथ यही विचार साझा करना चाहूँगा मैं कि इसको पैसे वाला ज्ञान में भी ऐड ऑन कर लेंगे इस लेसन को। यही कि अक्सर आप लोगों ने आपकी ज़िंदगी में ज़रूर देखा होगा ये चीज़ कि कभी कभार एक दौर आता है, कभी महीनों का, कभी एक साथ इकट्ठा सालों का कुछ दौर आता है जिसमें आपको ऐसे ऐसे नुकसान होने शुरू हो जाते हैं जो आप सोच भी नहीं सकते, मतलब unexpected losses that you bear in your life. मैंने देखे हैं, मैंने कई साल मतलब महीने में जैसे चलते हुए अगर घर की बात करूं तो टीवी ख़राब हो गया, कभी पंखा जल गया, कभी कूलर ख़राब हो गया, कभी एसी में इशू आ गया, कभी गाड़ी ख़राब हो गई, कभी मोटरसाइकिल में दिक्कत आ गया। तो कुछ ना कुछ दिक्कतें आती रहेंगी आपको और कुछ ना कुछ खराबियाँ आती रहेंगी। और कभी दौर ऐसा आता है कि एवरीथिंग गोज़ फाइन, मतलब आपको कभी कभार एक्सीडेंट तक हो जाता है लेकिन फिर भी खरोंच तक नहीं आती, है ना। ऐसी चीज़ें आप लोगों ने भी ज़रूर महसूस की होंगी आपकी लाइफ टाइम में। मैंने मेरे छब्बीस साल के आ, उम्र दराज में मैंने ये चीज़ महसूस की है, ठीक है। तो कहा जाता है कि पैसे आपके बचाए नहीं बचते हैं, जब वो ऊपर वाला वो बचाना चाहता है ना तब पैसे बचते हैं। तो always thank God for whatever he has given you. कल एक वीडियो देख रहा था, उस वीडियो में बहुत अच्छी चीज़ लिखी हुई थी कि हम लोग फोकस उस चीज़ पे करते हैं जो हमारे पास नहीं है, उस चीज़ को कोई फोकस नहीं करता जो हमें फ्री में मिल रही है। मतलब ये लाइट, ये हवा, ये सूरज, पानी, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें, ये दिन रात, वो सितारों का नज़ारा, वो बहती हुई धारा, कितनी सारी चीज़ें आपको फ्री में मिल जाती हैं और you really don't take it as an asset, आप उसको कंसिडर ही नहीं करते हैं। आपको बस ध्यान जाता है उन पे, घोड़ा गाड़ी पे, और कुछ महंगा फ़ोन लगा लो, कुछ लोग आईफोन के चासड़ू होते हैं, तो उन चीज़ों पे ज़्यादा फोकस आता है। यार just take this into the practice, your practice कि before going to sleep just once for at least for one second thanks God before going to sleep, और हाथ जोड़ के ऊपर वाले का शुक्रगुजार करो कि आपको जो कुछ भी दिया है, आज की ज़िंदगी जो दी है, ठीक है, तो उसके लिए ही शुक्रगुजार करो ऊपर वाले का। इतना ही कहना चाहूँगा। आज के लेसन में बहुत सारी चीज़ें हैं यार, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके हाथ में नहीं होती हैं, ठीक है, जो ऊपर वाला डिसाइड करता है। So please take this thought in your consideration and uh, please comment uh, something down in the comment section जो आपको लगे, अच्छा लगे बुरा लगे आपके हिसाब से। और uh, यही था आज का, बाकी बहुत सारी बातें हैं आने वाली वीडियोस में आती रहेंगी। Stay connected for daily videos and uh, stay happy, stay healthy. Uh, God bless you all. No sorrow. Until tomorrow. Jai Hind, Jai Bharat.